इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि वो कौन-कौन से प्लांट हैं। मैं आज उनके नाम बताऊंगी आपको, जो मैंने भी जो है प्लास्टिक की बोतल में एज ए उसको पॉट बना के यूज़ किया हुआ है। तो आज यही बात करेंगे कौन-कौन से प्लांट हैं जिनको हम बॉटल में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए बॉटल प्लांटर्स, और आज हम इनके बारे में ही बात करेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए, जो सबसे अच्छा जो प्लांट छोटी स्पेस में चलता है, ये है Vinca. और ये देखिए, इनको जो एक एक लीटर की जो बॉटल होती है उनको ऊपर से कट करके तो मैंने इन प्लांट्स को लगाया हुआ है। और कैसी मिट्टी इनके लिए बनाई है, तो मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन बनाई है, जैसे गार्डन की मिट्टी, और थोड़ा सा रेत और कंपोस्ट मिला के, कंपोस्ट कोई भी आप मिला सकते हैं जो भी आपके पास हो, काउ डंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट। तो ये रेत जो है वेल ड्रेन मिट्टी बनाता है और जो कंपोज है वो फर्टिलाइज़र का काम करती है। तो इससे जो है हमारी मिट्टी जो वेल ड्रेन भी बन जाती है और साथ में उपजाऊ भी बन जाती है, जिससे जो है छोटी स्पेस में ही जो प्लांट है अच्छे से जो है फ्लावरिंग भी करता, करता है। तो Vinca को आप लगा सकते हैं, ये एक पहला प्लांट है। और ये देखिए मेरे, मैंने तो पाँच छः प्लांट और भी बहुत सारे हैं जो मैंने छोटी-छोटी इन बॉटल्स में लगाए हुए हैं और बहुत ही अच्छे से इनमें जो है फ्लावरिंग भी हो रही है। तो पहले आप इस Vinca को लगा सकते हैं, ये बहुत ही अच्छे से जो है फ्लावरिंग करता है। तो जैसे मैंने तो सिंपल इनको बॉटल को कट ऊपर से किया है और इनमें लगा दिया। तो आप जैसा भी आप चाहें तो अपने हिसाब से जो है बॉटल को शेप देके तो अपनी मर्जी से गमला आप इसके लिए बना सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे से जो है चलते हैं। तो दूसरा प्लांट तो ये देखिए जो मैंने बॉटल में ग्रो किया है। और ये देखिए ये है Devil's Backbone. और ये प्लांट मेरा इसमें कम से कम भी दो साल से इसी बॉटल में चल रहा है और मैंने कटिंग लगाई थी छोटी सी। ये है wandering jew का प्लांट और ये बहुत ही अच्छे से जो है बॉटल में चलता रहता है। और मैंने मैक्सिमम देखा है कि जिन प्लांट को जो है पानी कम चाहिए होता है वो छोटी स्पेस में ज़्यादा अच्छे से चलते हैं। और ये भी उनमें से ही एक प्लांट है wandering jew. तो ये भी एक बहुत ही अच्छा बॉटल के लिए प्लांट है, इसको भी आप लगा सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसको बॉटल प्लांटर में ही लगाया हुआ है और बॉटल जो है बिल्कुल भी दिख नहीं रही है और बिल्कुल इतना लंबा लंबा ये प्लांट हो गया है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं wandering jew को, और बहुत ही अच्छे से चलता है। और ये देखिए बेबी टीयर्स है, तो बेबी टीयर्स को भी आप जो है लगा सकते हैं, इसको भी जो कोई ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता है। तो ये भी बॉटल्स में बहुत ही अच्छे से जो है चलता है। तो ये देखिए मैंने भी बिल्कुल छोटे से इसमें पॉट में इसको लगाया हुआ है और अच्छे से ये चल रहा है। तो ये है Turtle vine. तो Turtle vine तो बहुत ही अच्छे से जो है चलता है और ये देखिए मैंने भी इसको जो है एक लीटर की बॉटल में ही लगाया हुआ है और ये देखिए कितने अच्छे से जो है चल रही है और बहुत ही अच्छी इसकी ग्रोथ है। तो Turtle vine को वाइन को भी आप जो है लगा सकते हैं बॉटल में, बहुत ही अच्छी ग्रोथ है इसकी। इसको भी पानी कम चाहिए होता है। तो ये देखिए बहुत ही कलरफुल लीव्स वाला प्लांट और बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट और छोटी स्पेस में बहुत ही अच्छे से चलता है। और Cockscomb को भी आप जो है छोटी स्पेस में बॉटल में लगा सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट और मैंने तो छोटे से पैकेट में लगाया हुआ है और मेरे पास अभी पॉट नहीं है, तो इसको भी आप जो है छोटे से स्पेस में लगा सकते हैं। और ये portulaca तो बहुत ही अच्छे से ये देखिए बॉटल में मैंने लगाया हुआ है, तो इन दोनों को आप भी लगा सकते हैं बॉटल में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक और जो हाइब्रिड वाला portulaca है रेड कलर का, उसको भी मैंने जो है एक बॉटल में लगाया हुआ है और बहुत सारी इसमें जो है कलियां आ रही हैं और किसी किसी दिन इसमें तो बहुत सारे फूल भी खिले होते हैं। आज तो एक ही फूल खिला हुआ है और ये भी बहुत ही अच्छे से छोटी स्पेस में चलता है और इनको भी पूरा पानी कम ही चाहिए होता है। जिनको पानी कम चाहिए होता है उनको ही कोशिश करें आप जो है छोटी बॉटल में लगाने की। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक और प्लांट है, इसका मुझे नाम तो नहीं पता मगर शायद ये अरेलिया का प्लांट है और इसको भी जो मैंने फाइव लीटर की बॉटल का जो ऊपर वाला पार्ट है तो उसमें मैंने इसको लगाया और ये देखिए कितने अच्छे से ये चल रहा है। तो आप इस साथ में इसके मैंने जो है portulaca भी लगाया हुआ है और ऐसे आप जो है प्लांट लगा सकते हैं। और अभी मैं इनको जो है बॉटल को पेंट भी करूँगी तो फिर ये और ब्यूटीफुल लगेगा। तो इस तरीके से आप जो है प्लांट लगा सकते हैं और ये देखिए कितना ही ब्यूटीफुल लगता है ये देखने में। तो जो आगे वाला प्लांट है ये है Purple heart, इसको भी आप जो है छोटी स्पेस में लगा सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे से चलता है। और ये देखिए आप, और एक कोई एक लीटर की बॉटल है या दो लीटर की होगी और उसमें जो है दो तीन प्लांट्स मैंने लगाए हुए हैं। सिंगोनियम लगाया है, Purple heart लगाया है और साथ में portulaca. और ये तीनों प्लांट जो है इसमें बहुत ही अच्छे से चलते हैं और portulaca में तो फूल भी आते हैं। तो ये देखिए इन प्लांट्स को भी आप तीनों को लगा सकते हैं, जैसे सिंगोनियम है, portulaca है, Purple heart है। और ये देखिए Purple heart की कितनी अच्छी ग्रोथ है और कलर भी कितना अच्छा लग रहा है। तो ये सब प्लांट जो है छोटी स्पेस में बहुत ही अच्छे से चलते हैं और इन सबको जो है पानी बिल्कुल कम चाहिए होता है, तो ये चल जाते हैं इतनी छोटी स्पेस में। तो ये देखिए Devil's Backbone, इसकी मैंने कटिंग लगाई थी आ, कुछ एक दो साल पहले और ये दो सालों से इसी बॉटल में लगा हुआ है और अच्छे से चल रहा है और इसके, ये देखिए नीचे से इसकी न्यू न्यू ब्रांचेस भी आ रही हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको बड़े गमले में भी लगा सकती हूँ, अगर ना चाहूँ तो ये इसमें भी अच्छे से चल रहा है। तो आप इसको Devil's Backbone को भी बहुत ही आसानी से एक कटिंग इसकी लगाओगे तो ये साल दो साल में इस तरह का प्लांट बन जाता है। अगर आपके पास स्पेस कम है तो बॉटल प्लांटर जो है बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, जिसमें आप अपने प्लांट लगाने की जो ख्वाहिश है वो पूरी कर सकते हैं। और ये है Jade plant, ये भी जो है ज़्यादा पानी इसको नहीं चाहिए होता है और ये छोटी स्पेस में बहुत ही अच्छे से चलता है और इसको भी आप लगा सकते हैं। और ये देखिए मैंने भी इसकी कटिंग ही लगाई थी कुछ समय पहले और बहुत ही अच्छा एक डेवलप प्लांट बन गया है। अगर मैं चाहूँ तो इसको दूसरे गमले में लगा सकती हूँ और ना चाहूँ तो ये इसमें भी बहुत ही अच्छे से चलता रहेगा। और ये देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ भी हो रही है और मैं इसकी थोड़ी सी पिंचिंग भी की है ऊपर से, तो आप जेड को भी लगा सकते हैं, ये भी अच्छे से चलता है कम स्पेस में। और ये देखिए ये है Euphorbia milli का प्लांट और ये भी देखिए इसमें एक लीटर की बोतल में ये लगा हुआ है प्लांट और इसमें फ्लावरिंग भी होती है हर बार जब इसका फ्लावरिंग का सीज़न होता है और नीचे से इसकी जो है न्यू न्यू शूट्स भी निकल रही हैं। और ये जो है काफ़ी दिनों से लगा हुआ है इसमें, कोई साल डेढ़ साल से या दो साल से इसी बॉटल में लगा हुआ लगा हुआ है और मैंने इसकी कटिंग ही ग्रो की थी और इसमें फूल भी आते हैं हर बार। तो Euphorbia milli को भी आप लगा सकते हैं। तो ये इनको, इसको भी पानी कम चाहिए होता है और ये भी अच्छे से चलता है बॉटल में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है Kalanchoe का प्लांट और इसमें जो है फूल आते हैं सर्दियों में। और ये देखिए कोई मेरी दो लीटर की बॉटल होगी जिसमें ये प्लांट लगा हुआ है और देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ है प्लांट की। और इसको भी कोई ज़्यादा केयर नहीं चाहिए होती है, पानी कम चाहिए होता है, तो ये भी अच्छे से चलता रहता है। और ये देखिए बहुत अच्छी ग्रोथ है इसकी इसी बॉटल में ही। और इसको भी आप जो है लगा सकते हैं Kalanchoe को भी बॉटल में। तो फ्रेंड्स ये है बहुत ही कलरफुल लीव्स वाला प्लांट Loropetalum और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। और इसको आप जब भी कटिंग करते जाओगे तो ये प्लांट बुशी बन जाता है और छोटी स्पेस में बहुत ही अच्छे से चलता है। तो इसको भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही देखने में ब्यूटीफुल लगता है ये Loropetalum. तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है Snake plant और इसको भी कोई ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं होती है और ये भी छोटी स्पेस में। और ये देखिए मेरा एक लीटर का एक पेंट वाला डिब्बा है और उसमें मैंने इसको लगाया हुआ है। और ये देखिए इसमें बहुत सारे न्यू न्यू पब्स भी निकल रहे हैं और ये काफ़ी कोई दो तीन सालों से इसी डब्बे में लगा हुआ है। तो Snake plant को भी आप जो है छोटे छोटे बॉटल्स में लगा सकते हैं। और ये देखिए एक और सिंगोनियम, तो सिंगोनियम तो मैंने बहुत सारे जो है बहुत छोटी छोटी बॉटल्स में लगा रखे हैं और इनको जो है मैं इंडोर रखती हूँ। तो ये भी अच्छे से चलते हैं और ये देखिए Money plant Money plant भी बहुत ही अच्छे से जो है अच्छे से चलता रहता है। इनको भी जो है पानी कम ही चाहिए होता है तो ये भी छोटी स्पेस में अच्छे से चलते हैं। तो ये देखिए जितने भी मैंने प्लांट लगाए हैं बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं और ये भी Money plant ही है। और देखिए ये भी इसमें भी न्यू न्यू लीव्स आ रहे हैं। तो इन सब इन सबको जो है आप लगा सकते हैं, अच्छी ग्रोथ इनकी होती रहती है बॉटल्स में। तो ये देखिए एक और मेरा जो है सिंगोनियम का प्लांट है। सिंगोनियम हो गया, Money plant हो गया, Snake plant हो गया, कैलन कोई, इन सबको जो है आप लगा सकते हैं बॉटल प्लांटर में। तो ये देखिए फ्रेंड्स जो Vinca plant आप देख रहे हैं और किसमें, इसमें कितनी अच्छे से जो है फ्लावरिंग हो रही है और इसको मैंने लगाया है एक पाँच लीटर की बॉटल के मैंने दो प्लांटर बनाए थे तो उसमें मैंने इसको लगाया हुआ है और ये देखिए कितनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग हो रही है और अभी मैं इसको पेंट भी करूँगी तो ये और भी अच्छा लगेगा। और ये देखिए एक और बॉटल के मैंने दो प्लांट बनाए थे तो उसमें इन दोनों को लगाया था। तो इस तरीके से आप भी लगा सकते हैं, जिन प्लांट को पानी कम चाहिए होता है वो बहुत ही अच्छे से चलते हैं छोटी स्पेस में। तो थैंक यू फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप भी लगाएं प्लांट।